Hello guys, welcome to ABHIPEDIA powered by Abhimanyu IAS. Guys, state civil services exam की अगर मैं बात करूं तो भारत के किसी भी राज्य का कोई भी एस्पिरेंट जो CIVIL SERVICES के लिए प्रिपरेशन करता है वो STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम भी देता है और वो अन्य राज्यों के, वो अपने राज्य के साथ साथ अन्य राज्यों का STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम भी देता है और वो देने के लिए एलिजिबल भी होता है as per the constitution of India. तो अगर आप पंजाब से बिलोंग करते हैं या फिर आप महाराष्ट्र से बिलोंग करते हैं, आप जम्मू एंड कश्मीर, राजस्थान, गुजरात, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, असम या किसी भी राज्य का STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम देना चाहते हैं तो आप एलिजिबल है। तो डिफरेंस क्या रहता है? तो डिफरेंस यहाँ पे रहता है उस स्टेट की लैंग्वेज का और स्टेट की जनरल नॉलेज का। तो अभिमन्यु आईएएस, अभिमन्यु आईएएस जो कि पिछले 22 सालों से from the last 22 years civil services की, यूपीएससी CIVIL SERVICES की और STATE CIVIL SERVICES की प्रिपरेशन करवा रहा है, 1500 से ज्यादा सिलेक्शन दे चुका है, वो आपके लिए लेके आया है एक combined state civil services exam preparation course. ये कोर्स आपको हेल्प करेगा भारत के किसी भी राज्य का STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम क्रैक करने के लिए, क्योंकि जो मैंने डिफरेंस बताया उस डिफरेंस को यहाँ पे कवर किया जाएगा, आपको स्टेट का जीके और लैंग्वेज के बारे में भी पढ़ाया जाएगा। तो goa CIVIL SERVICES की आज हम बात करेंगे, ठीक है। STATE CIVIL SERVICES के दौरान क्योंकि हर स्टेट में कुछ ना कुछ पैटर्न चेंज होता रहता है, ठीक है, हर स्टेट में कुछ ना कुछ पैटर्न में चेंज आता है, कहीं पे सी सेट होता है, कहीं पे नहीं होता है, और जो लैंग्वेज आपको पढ़नी होती है इसके बारे में आपको बताऊंगा, और कितने मेंस में कितने पेपर रहते हैं, ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। That is the goa civil services. Goa basically एक वैसे भी ड्रीम रहता है goa घूमने जाने का बहुत सारे एस्पिरेंट्स का। तो goa civil services की आज हम बात करेंगे कि goa civil services के अंदर क्या एग्जाम पैटर्न रहता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है। और जो मैंने कोर्स की बात करी, कोर्स के बारे में मैं अंत में आपको और इन्फॉर्मेशन दूंगा जो आप लेना चाहते हैं। अगर कोई क्वेरी आती है तो कोई डाउट रहता है तो you can write in the comment section. चलिए आज बात करेंगे हम goa civil services की, that has been conducted by the goa public service commission. Goa civil services का जो एग्जाम है ये goa पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है। देखिए हर राज्य का जो CIVIL SERVICES का एग्जाम होता है वो उस राज्य के पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा ही कंडक्ट करवाया जाता है। क्या क्वालिफिकेशन या फिर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है, एज लिमिट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे एज लिमिट जो goa civil services के अंदर रहती है वो रहती है 18 टू 33 इयर्स, ठीक है। कुछ एग्जाम्स एग्जाम टू एग्जाम वेरी करता है, और बाकी अगर आपके पास कोई कैटेगरी है S C, S T, O B C या फिर, अ, एक्स सर्विसमैन, तो यहाँ पे आपको कुछ रिलैक्सेशन भी मिल जाता है, वहाँ पे आपको कुछ रिलैक्सेशन भी दे दिया जाता है, इस बात का ध्यान भी आप रखेंगे, ठीक है। S C, S T 5 years, 3 years, O B C, तो ऐसा कुछ रिलैक्सेशन भी आपको मिल जाएगा। Otherwise minimum 18 year, maximum 33 years for the general categories.
नेक्स्ट देखते हैं एलिजिबिलिटी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात अगर हम करें तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपने भारत की किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से, ठीक है, किसी भी भारत की मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से आपके पास ग्रेजुएशन का डिग्री एटलीस्ट होना चाहिए, एटलीस्ट आपने ग्रेजुएशन करी होनी चाहिए, ठीक है, ये यहाँ पे रहता है। और इसके साथ साथ the working knowledge that is a reading, writing and understanding of the Konkani language is mandatory. Goa में जो भाषा बोली जाती है कोंकणी भाषा, इसका जो नॉलेज है वो आपको होना बहुत ज़रूरी है, ये यहाँ पे दिया गया है। तो जैसे मैंने पहले बताया था कि लैंग्वेज और जनरल नॉलेज का ही फर्क रहता है, तो लैंग्वेज यहाँ पे कोंकणी लैंग्वेज आपको आती होनी चाहिए। तो अब हम सिलेक्शन प्रोसेस की तरफ बढ़ेंगे। तो एग्जाम पैटर्न की अगर हम बात करें, ठीक है, शेड्यूल ऑफ द एग्जाम्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे प्रीलिम्स का एग्जाम होता है, फिर मेंस का exam and then personality test और इंटरव्यू जिसको हम बोलते हैं। तो सबसे पहले प्रीलिम्स की बात करेंगे। प्रीलिम्स में यहाँ पे रहते हैं दो पेपर, प्रीलिम्स में यहाँ पे रहते हैं दो paper as per the UPSC, that is एक जीएस का पेपर होता है जनरल स्टडीज का 200 नंबर का, दो घंटे का समय मिलता है, टू आवर्स का टाइम मिलेगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। और उसी तरह से एक जनरल एप्टीट्यूड का पेपर होता है सी सेट टाइप, ठीक है, 200 नंबर का ये होता है, दो घंटे इसके लिए मिलते हैं। तो दो पेपर होते हैं, दो पेपर होते हैं। बट जो प्रीलिम्स है ये सिर्फ स्क्रीनिंग के लिए है, यानी कि प्रीलिम्स के मार्क्स फाइनल सिलेक्शन में काउंट नहीं होते हैं। प्रीलिम्स आपको सिर्फ मेंस तक लेके जाएगा, प्रीलिम्स आपको सिर्फ मेंस तक लेके जाएगा। तो जनरल स्टडीज की बात करें, जनरल एप्टीट्यूड की बात करूं, इन दोनों को आपको क्रैक करना है, तब आप जाके कहीं मेंस के लिए एलिजिबल होंगे, जब आप अच्छे नंबर लेके आएंगे, जब आप अच्छे नंबर लेके आएंगे मेंस के कट ऑफ को क्रैक करेंगे। तो, तो मेन रिटन एग्जामिनेशन के लिए उसके बाद आप एलिजिबल हैं। तो मेंस की अगर मैं बात करूं, मेंस में क्या होता है, मेंस में होते हैं बच्चों छह पेपर, टोटल 800 नंबर का मेंस आपका रहता है, 800 मार्क्स का टोटल मेंस का एग्जामिनेशन रहता है। इसमें आपके छह पेपर होते हैं, दो लैंग्वेज के और चार जनरल स्टडीज के, ठीक है। जनरल इंग्लिश का एक paper, one exam is of general English, second is of general Hindi, 100 marks, 100 marks each, and general studies 1, general studies 2, general studies 3, general studies 4। And ये जनरल स्टडीज के चारों पेपर डेढ़ सौ डेढ़ सौ मार्क्स के, वन फिफ्टी, वन फिफ्टी मार्क्स के, एंड लैंग्वेज वाले जो पेपर हैं हिंदी हो या इंग्लिश हो, it is of 100 marks each, 100 marks each. Her exam के लिए आपको थ्री थ्री आवर्स का टाइम मिलेगा, ठीक है, हर एग्जाम के लिए आपको थ्री थ्री आवर्स का टाइम दिया जाएगा। तो मेंस 800 नंबर का है, प्रीलिम्स 400 नंबर का था। तो मेंस में अगर आप 800 में से अच्छा मार्क्स स्कोर करते हैं, आप कट ऑफ को क्रैक कर पाते हैं, then you will be eligible for the interview और पर्सनैलिटी टेस्ट। तब आप पर्सनैलिटी टेस्ट या इंटरव्यू के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। तो पर्सनैलिटी टेस्ट या इंटरव्यू अगर आप मेंस को क्रैक करते हैं, आप वहां पहुंचेंगे, तो ये जो होता है ये 100 मार्क्स का है, 100 मार्क्स का आपका पर्सनैलिटी टेस्ट या इंटरव्यू है, 800 नंबर का आपका था मेंस, टोटल 900 में से आपका होगा सिलेक्शन, इसमें से आपका होगा सिलेक्शन। तो जो एस्पिरेंट मेंस में अच्छा स्कोर करते हैं, इंटरव्यू में अच्छा स्कोर करते हैं, उनको यहाँ पे प्रेफरेंस मिलती है, क्योंकि वो यहाँ पे अच्छा स्कोर कर रहे हैं तो वो कट ऑफ को क्रैक कर लेते हैं और वो यहाँ पे सिलेक्टेड हो जाते हैं। तो goa civil services है, goa एक बहुत ही ब्यूटीफुल और अच्छा स्टेट है, वहाँ पे आप CIVIL SERVICES, सिविल एस्पिरेंट बन के अगर अपना तैयारी करके एग्जाम देते हैं तो आप भी वहाँ पर CIVIL SERVICES अधिकारी बन सकते हैं goa के प्रशासन के अंदर।
अब बात करते हैं थोड़ी सी कोर्स की। अब बात करेंगे थोड़ी सी कोर्स की। आप लोगों की सहायता करने के लिए ABHIMANU IAS आपके लिए लेके आया है combined state civil services exam preparation course. Abhimanyu IAS का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म दैट इज ABHIPEDIA आपके लिए कोर्स लेके आया है। ABHIPEDIA which is powered by Abhimanyu IAS. Abhimanyu IAS पिछले 22 सालों में 1500 से ज़्यादा सिलेक्शन दे चुका है in the state civil services and UPSC civil services. Top rankers produce किए हैं, number 1, number 2 ranks in the PCS, HCS, HPAS हमने प्रोड्यूस किए हैं। And now there is a course for you, now there is a course for you guys, that is the combined state civil services exam preparation course. The duration of this, this course is 6 month. ये 6 महीने का ड्यूरेशन रहेगा इस कोर्स का, 6 महीने का ड्यूरेशन रहेगा। It is pre cum mains course, it is pre cum mains course of the general studies and it will also cover the CSAT part. ये आपका CSAT part भी कवर अप करेगा, पूरा का पूरा CSAT आपका कवर हो जाएगा इसके अंदर, आपको CSAT को अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं है। And to apply for this course you can register your free trial of the 20 days. ठीक है, आप 20 दिन का फ्री ट्रायल भी ले सकते हैं जो कि आप पे आपको मिलेगा ABHIPEDIA के तौर से, एंड जिसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड यहाँ पे हमारा जो free demo course of module free modern free module course of the modern history जो है वो ऑनगोइंग है, आप डेमो अटेंड कर सकते हैं, हमारे टीचर्स को च-, अ, देख सकते हैं कि टीचर्स कैसा पढ़ाते हैं। 20 डेज का फ्री ट्रायल भी ले सकते हैं for the another subjects also. And join the topper league of Abhimanyu IAS by cracking the state civil services exam of 2022-2023. तो आज ही रजिस्टर करें, अपना डेमो आज ही बुक करें ताकि आप भी आने वाले टाइम में STATE CIVIL SERVICES अधिकारी बन सके, क्योंकि ABHIMANU IAS का सपना है आपको सिविल सर्वेंट अधिकारी बनाना है। चलिए, तो अलविदा आज के लिए इतना ही था। goa civil services का डिस्कशन करा। एनी डाउट हो तो you can write in the comment section, you can write in the comment section. Channel को अगर अभी तक, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना नहीं भूलना है ताकि आपको अपडेट मिलते रहे। So it's all for today, thank you so much.